इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप व्हाट्सएप के व्यू वंस मैसेज को दोबारा से कैसे ओपन करके देख सकते हैं। जैसे कि आपको पता होगा कि जब हमें व्हाट्सएप में कोई भी व्यू वंस में मैसेज करके भेजता है तो वो मैसेज एक ही बार ओपन होता है, दोबारा से वो मैसेज ओपन नहीं होता है। लेकिन यहाँ पर मैं आपको एक तरीका बताने वाला हूँ जिससे कि आप व्हाट्सएप के व्यू वंस के मैसेज को हर बार ओपन करके देख पाएंगे। आप जितनी मर्जी चाहें उतने बार ओपन कर सकते हैं। तो वीडियो को बिना स्किप करें कंप्लीट लास्ट तक देखिएगा। और यदि आप चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे के आइकॉन को दबा लीजिए। अब यहाँ पर मैं आपको पूरा लाइव प्रूफ करके दिखाने वाला हूँ। तो अभी जैसे कि यहाँ पर मैं अपने व्हाट्सएप में आ गया हूँ। अब यहाँ पर हमें कोई भी व्यू वंस में मैसेज करके भेजता है तो अभी यहाँ पर मैं अपना दूसरा व्हाट्सएप ओपन कर लेता हूँ। यहाँ पर मैं अपने दूसरे व्हाट्सएप से कोई भी एक फ़ोटो को सेलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ पर जैसे कि मैं इस फ़ोटो को सेलेक्ट कर लेता हूँ और उसे यहाँ पर व्यू वंस में करके इसे सेंड कर देता हूँ। तो अभी जैसे देख सकते हैं कि यहाँ पर हमारा व्यू वंस का मैसेज आ चुका है। अब यहाँ पर आपको क्या करना है, आपको एक तरीके को फॉलो करना है। यहाँ पर आपको पहले इस मैसेज को ओपन नहीं करना है। यहाँ से हम जाएंगे बैक। बैक जाने के बाद आपको ऊपर जो थ्री डॉट दिखाई दे रहे हैं आपको इस पर क्लिक करना है। देन इसके बाद यहाँ से आपको चले जाना है अपने व्हाट्सएप की सेटिंग में। सेटिंग में आने के बाद यहाँ पर आपको नीचे स्क्रॉल करके आना है। यहाँ पर फोर्थ ऑप्शन मिलेगा चैट्स का, आपको चैट्स के ऑप्शन पे चले जाना है। चैट्स के ऑप्शन पे आने के बाद यहाँ पर आपको नीचे चैट बैकअप का एक ऑप्शन मिलेगा, आपको इस पर क्लिक कर लेना है। अब यहाँ पर चैट बैकअप के अंदर आपको कुछ सेटिंग करनी पड़ेगी जिससे कि आप व्हाट्सएप के व्यू वन से मैसेज को कई बार ओपन करके देख पाएंगे। तो यहाँ पर जो पहली सेटिंग है इंक्लूड वीडियोस का ऑप्शन मिलता है, आपको इसे यहाँ से ऑन कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर ऊपर गूगल अकाउंट का ऑप्शन मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर कोई भी एक गूगल अकाउंट ऐड कर लेना है। जो भी आपकी जीमेल आईडी है उसे यहाँ पर ऐड कर लेना है। नीचे ऐड अकाउंट का भी ऑप्शन मिलता है, आपको इस पर क्लिक करके अपना एक जीमेल आईडी ऐड कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर आपको क्या करना है, नीचे फ्रिक्वेंसी का ऑप्शन मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको कई सारे ऑप्शन मिलेंगे, तो आपको डेली का जो ऑप्शन मिल रहा है आपको इसे यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। इतना करने के बाद यहाँ पर नीचे आपको बैकअप यूजिंग सेलुलर डेटा का ऑप्शन मिल रहा है, आपको इसे ऑन कर लेना है। देन इसके बाद यहाँ पर आपको ऊपर बैकअप का ऑप्शन दिखाई देगा ग्रीन कलर में, आपको इस पर क्लिक करके यहाँ पर व्हाट्सअप का एक बैकअप बना लेना है। अब यहाँ पर आपको व्हाट्सअप बैकअप होने में थोड़ा सा समय लग सकता है, ये आपके डिपेंड करेगा व्हाट्सअप डेटा के ऊपर कि आपके व्हाट्सअप डेटा की साइज़ क्या है। तो अभी जैसा देख सकते हैं कि हमारा बैकअप हंड्रेड परसेंट कंप्लीट हो चुका है। इतना करने के बाद यहाँ से हम बैक जाएंगे। बैक आने के बाद यहाँ पर जो भी आपका whatsapp view once का मैसेज है आपको उसे यहाँ पर ओपन करके देख लेना है। तो अभी जैसा कि यहाँ पर मैं इस मैसेज को ओपन करके देख लेता हूँ। अब यहाँ पर जब हम इसे दोबारा से ओपन करेंगे तो ये ओपन नहीं हो रहा है। तो इसे दोबारा ओपन करने के लिए आपको अब क्या करना है, हमारी जो पहली सेटिंग है वो हो चुकी है। अब यहाँ पर आपको क्या करना है, व्हाट्सएप को क्लोज कर देना है।
उसके बाद यहाँ पर जो व्हाट्सएप का एप्लीकेशन है, आपको इसे यहाँ पर थोड़ी देर के लिए होल्ड करके रखना है। तो यहाँ पर आपको ऊपर ऐप इन्फो का एक ऑप्शन मिल जाएगा, आपको इस पर क्लिक करना है। फिर इसके बाद यहाँ पर आपको नीचे क्लियर डेटा का एक ऑप्शन मिल जाएगा। यदि ये ऑप्शन यहाँ पर नहीं मिलता है तो आपको ऊपर स्टोरेज का ऑप्शन मिल रहा है, आपको इस पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपको स्टोरेज के अंदर नीचे क्लियर डेटा का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको अपने व्हाट्सएप का क्लियर ऑल डेटा कर देना है। आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, आपका कुछ भी व्हाट्सएप से डिलीट नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पर हमने ऑलरेडी पहले ही बैकअप फाइल बना रखी है। इतना करने के बाद यहाँ से आपको क्या करना है, यहाँ से आपको अपने व्हाट्सएप में आना है। अभी यहाँ पर जो आपका व्हाट्सएप है फ्रेश व्हाट्सएप ओपन होगा। अब यहाँ पर आपको पहले अपनी लैंग्वेज को सेलेक्ट कर लेना है। लैंग्वेज सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको नीचे एग्री एंड कंटिन्यू का ऑप्शन मिलेगा, आपको इस पर क्लिक कर लेना है। इतना करने के बाद यहाँ पर आपसे आपका व्हाट्सअप नंबर मांगा जा रहा है। जो भी आपका व्हाट्सअप नंबर रजिस्टर था व्हाट्सअप में, आपको उस व्हाट्सअप नंबर को यहाँ पर इंटर कर लेना है। इंटर करेंगे तो यहाँ पर नीचे नेक्स्ट का ऑप्शन मिल रहा है, आपको इस पर क्लिक करना है। इतना करने के बाद यहाँ पर जो भी आपका व्हाट्सअप नंबर होगा ऑटोमेटिक वेरीफाई हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आपसे कुछ परमिशन मांगी जाएंगी, आपको परमिशन को अलाउ कर देना है। इतना करने के बाद यहाँ पर आपको लुकिंग फॉर बैकअप दिखाई देगा। उसके बाद जो भी आपके व्हाट्सएप की बैकअप फाइल होगी वो यहाँ पर आ जाएगी। अभी जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारी व्हाट्सएप की बैकअप फाइल ऑटोमेटिक व्हाट्सएप ने ले ली है। अब यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, स्किप और रिस्टोर्ड का। तो आपको रिस्टोर्ड के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो यहाँ पर जो भी आपका व्हाट्सएप डेटा होगा वो रिस्टोर्ड होना स्टार्ट हो जाएगा। यहाँ पर थोड़ा समय लग सकता है तो आपको वेट कर लेना है। उसके बाद नीचे नेक्स्ट का ऑप्शन मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर जो भी आपकी व्हाट्सएप प्रोफाइल है उसे यहाँ पर आपको सेटअप कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे नेक्स्ट पे क्लिक करना है। अब जो भी आपका व्हाट्सअप डेटा होगा सारा कुछ आपका व्हाट्सअप डेटा हूबहू उसी तरह से आ जाएगा, कुछ भी आपका व्हाट्सअप डेटा डिलीट नहीं होगा। अब यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पर जो भी हमारा व्यू वंस का मैसेज है जो कि ओपन नहीं हो रहा था, तो अभी जैसा देख सकते हैं कि इसे हम दोबारा से डाउनलोड करके यहाँ पर ओपन कर सकते हैं। तो अभी जैसे कि यहाँ पर मैं आपको ओपन करके दिखा देता हूँ, तो यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारा जो मैसेज ओपन नहीं हो रहा था तो हम उसे फिर से ओपन करके देख सकते हैं। तो इस तरह से आप व्हाट्सएप के व्यू वंस के मैसेज को जितनी मर्जी चाहें उतने बार ओपन करके देख सकते हैं। यदि आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है तो आप मुझे नीचे comment करके बता सकते हैं।